नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। 19 नवंबर को चंद्र ग्रहण, छह राशियां होंगी करोड़पति, छह राशियां बनेंगी कंगाल। दोस्तों, साल 2021 का यह दूसरा चंद्र ग्रहण और अंतिम चंद्र ग्रहण लगने जा रहा है, जो कि कार्तिक महीने के पूर्णिमा तिथि को लगेगा। इस ग्रहण के दौरान बहुत सारी घटनाएं होंगी, साथ ही तीन ग्रहों की युति बनी रहेगी। सूर्य, मंगल और बुध ग्रह की एक साथ युति भी बनी रहेगी। तो वहीं दोस्तों, यह काफ़ी भयंकर चंद्र ग्रहण रहने वाला है और यह काफ़ी लंबा चंद्र ग्रहण रहने वाला है। सदी का सबसे लंबा चंद्र ग्रहण साबित होगा। आपको बताना चाहेंगे कि 19 नवंबर 2021 को लगने वाला यह चंद्र ग्रहण सभी राशियों पर अलग-अलग प्रभाव डालने वाला है, परंतु उन सभी राशियों में से छह राशियां ऐसी हैं जो कि करोड़पति बनने वाली हैं और छह राशियां कंगाल बनने वाली हैं, यानी कि इन छह राशियों को विशेषकर सावधानी बरतने की जरूरत है। और कुछ छह राशियां ऐसी हैं जिनको करोड़ों का धन मिलने वाला है। दोस्तों, इस ग्रहण के प्रभाव से देश में काफ़ी ज़्यादा कुछ प्रभाव देखने को मिलेगा, जैसे कि तूफान, भूकंप, प्राकृतिक आपदाएं हो सकती हैं। दोस्तों, ये चंद्र ग्रहण कार्तिक मास की पूर्णिमा तिथि को यानी कि 19 नवंबर 2021 दिन शुक्रवार को कृतिका नक्षत्र और वृषभ राशि में लगने वाला है। पंचांग के अनुसार इस दिन चंद्रमा वृषभ राशि में विराजमान होंगे। ऐसे में इस राशि और नक्षत्र में जन्मे जातक पर ग्रहण का बहुत अधिक प्रभाव पड़ेगा, लेकिन कुछ राशियों के लिए बेहद ही लाभदायक रहेगा तो कुछ राशियों के लिए निगेटिव यानी कि कुछ अशुभ परिणाम लेकर आएगा। दोस्तों, जब भी ग्रहण की स्थिति बनती है तो ऐसे में शुभ नहीं माना जाता। ऐसी स्थिति में नकारात्मक ऊर्जा प्रदान करने वाली मानी जाती है। ग्रहण के दौरान सभी जीव जंतुओं पर, मनुष्यों पर इसका नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। तो ऐसे में कुछ राशियों के जातकों को सावधान रहने की भी सलाह दी जाती है। उन राशियों के बारे में भी आज हम आपको बताएंगे जिनको विशेषकर सावधानी बरतनी है। साथ ही उन राशियों के बारे में भी बताएंगे जो कि करोड़पति बनने वाली हैं। तो दोस्तों, कौन-कौन से कार्य इसमें वर्जित हैं, कौन-कौन से कार्य करने के लिए इस ग्रहण में शुभ परिणाम आपको मिलेंगे, जिससे जीवन में चल रही हर प्रकार की समस्याओं से आपको समाधान मिल सके। दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार चंद्रमा को मन का कारक माना गया है। चंद्रमा जब अशुभ फल देता है या ग्रहण की स्थिति बनती है तो व्यक्ति को मानसिक तनाव, भ्रम, स्मरण शक्ति से संबंधित तकलीफें होती है। ग्रहण को एक अशुभ घटना के तौर पर देखा जाता है। ऐसा योग तभी बनता है जब राहु और केतु चंद्रमा सूर्य के साथ युति बनाते हैं। ग्रहण के योग से प्रभावित व्यक्ति के जीवन में अनेक कष्ट आते हैं। नौकरी व्यवसाय में परेशानियों का सामना करना पड़ता है। आर्थिक रूप से हालात बदतर होते जाते हैं। लेकिन दोस्तों, खासकर विशेषकर छह राशियां ऐसी हैं जो कि करोड़पति बनने वाली हैं और कुछ छह राशियां हैं जो सावधान बरतने की जरूरत है। इस चंद्र ग्रहण के असर से के कारण सुख सुविधाओं में वृद्धि होगी कुछ विशेष राशियों के लिए, तो कुछ विशेष राशि वाले जातकों को तकलीफ भी हो सकती है। दोस्तों, अक्सर ग्रहण के प्रभाव से देश में कई प्रकार के अशुभ और शुभ प्रभाव देखने को मिलते हैं। कभी भूकंप आना, तूफान, प्राकृतिक आपदाएं आती हैं, और हालांकि ये आंशिक चंद्र ग्रहण होगा जो 19 नवंबर को लगेगा, जो भारत के असम और अरुणाचल प्रदेश में कुछ समय के लिए दिखाई देगा। इसके अलावा यह अमेरिका के अमेरिका के उत्तरी और दक्षिणी यूरोप और अमेरिका में दिखाई देगा, उत्तरी यूरोप में दिखाई देगा, पूर्वी एशिया, ऑस्ट्रेलिया, प्रशांत महासागर, अटलांटिक, इंडोनेशिया के क्षेत्र में इस चंद्र ग्रहण को देखा जाएगा। ये आंशिक या खंडग्रास चंद्र ग्रहण की स्थिति में सूतक काल इतना प्रभावी नहीं होता। चंद्र ग्रहण जब पूर्ण होता है तो सूतक काल नौ घंटे पहले पूर्व से आरंभ हो जाता है। लेकिन धार्मिक धार्मिक शास्त्रों के अनुसार इस ग्रहण के दौरान कुछ विशेष बातों का ध्यान रखना बहुत जरूरी है। सूतक काल में खाना, पूजा और भगवान के मंदिर में जाके स्पर्श करना वर्जित है। ग्रहण के वक्त भगवान परेशानी में होते हैं, ऐसे में उनके मंत्रों का जाप करें। सिर्फ बड़े बुजुर्ग और बच्चों को छोड़कर, गर्भवती महिलाओं को छोड़कर कोई भी भोजन आदि की चीज़ें ना खाएं। हालांकि गर्भवती महिलाएं विशेषकर सावधानी बरतें। खान पीन की चीज़ों में गर्भवती महिलाएं बाहर घूमे फिरे ना और धारदार वाली वस्तुओं को प्रयोग ना करें। चाकू, सुई, कैंची या हंसिया वगैरह आप कुल्हाड़ी वगैरह बिल्कुल ना छुए और ज़मीन ना खुरेंदे। लड़ाई झगड़े से दूरी बना रखें, वरना बच्चों पर प्रभाव पड़ता है। ग्रहण के बाद स्नान वगैरह करके आप गर्भवती महिलाएं हों या सभी को दान दक्षिणा करना चाहिए, शिव भक्ति करनी चाहिए, शिव के मंत्रों का ओम नमः शिवाय महामृत्युंजय मंत्र का जाप करना चाहिए ग्रहण के दरमियान। 19 नवंबर को लगभग ये जो चंद्र ग्रहण लगेगा, सुबह ग्यारह बजकर बत्तीस मिनट पर यह चंद्र ग्रहण लगेगा और शाम पाँच बजकर तैंतीस मिनट इस ग्रहण की समाप्ति होगी। लगभग छः घंटे की अवधि होगी, जो कि इस सदी का सबसे लंबा चंद्र ग्रहण साबित होगा। इस दौरान यात्रा करना और गृह क्लेश, लड़ाई झगड़े करना, इन चीज़ों से बचें। बता दें दोस्तों कि इसके अलावा ग्रहण के दौरान हनुमान चालीसा का भी पाठ करें, महामृत्युंजय और भगवान श्री कृष्ण के मंत्रों का जाप करें तो आपके लिए अच्छा रहेगा। और ग्रहण के बाद स्नान करके शुद्ध होकर वस्त्र पहनकर आप कुछ दान दक्षिणा करें, गुड़ का, तिल का दान करें और वस्त्रों का दान करें। आप कंबल वगैरह का दान कर सकते हैं, गुड़ और तिल से बने लड्डू का दान कर सकते हैं। धन से जुड़ी कई तरह की जो समस्याएं हैं इनसे आपको मुक्ति मिलेगी अगर आप ऐसा करते हैं, इसके अशुभ प्रभाव से बचे रहेंगे। दोस्तों, जब ग्रहण लगता है तो अनेकों प्रकार की मुसीबतों का भी सामना करना पड़ता है। दोस्तों बता दें कि हम यहाँ पर जिन छह राशि वाले जातकों के लिए जो कि काफ़ी लाभदायक रहने वाला है और उन छह राशि वाले जातकों के लिए जो कि विशेषकर सावधानी बरतें उनके बारे में अब आपको चलिए आपको बताते हैं कि कौन-कौन सी वो छह राशियां हैं जो कि धन से मालामाल होने वाली हैं और वह कौन सी ऐसी छह राशियां हैं जो कि विशेषकर सावधानी बरतने की जरूरत है इस चंद्र ग्रहण के दरमियान। तो दोस्तों आपको हम बता दें कि जो सबसे पहली भाग्यवान जो राशि है वो है मेष राशि। मेष राशि के जातकों आपको करोड़पति बनने के सुनहरे मौके मिलेंगे। धन से संबंधित चीज़ों पे आपको कामयाबी प्राप्त होगी। रुका हुआ फंसा हुआ धन प्राप्त होगा। लॉटरी सट्टा में भाग आजमाएंगे तो लाभ होगा। इनकम आय में वृद्धि देखने को मिलेगी। घर परिवार का काफ़ी अच्छा माहौल देखने को मिलेगा। घर परिवार में सुखदपूर्ण अच्छे माहौल देखे जाएंगे देखे जाएंगे और विशेषकर धन से संबंधित मामला सुलझता हुआ नजर आएगा। जमीन प्रॉपर्टी में लाभ होगा।
अब जो दूसरी राशि आती है दोस्तों, बता दें कि जो यहाँ पर, वो है यहाँ पर मिथुन राशि। मिथुन राशि के जातकों, अब आपकी किस्मत बहुत तेजी से चमकेगी। कई तरह के आपको धन के लाभ होंगे। अपने घर परिवार में सुख साधनों में वृद्धि करेंगे। बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद प्राप्त होगा। घर में संतान प्राप्ति के प्रबल योग बनेंगे। ये चंद्र ग्रहण आपके लिए काफी लकी और शुभ फलदायक रहने वाला है। बता दें कि इनकम आय में वृद्धि होगी। आपको जमीन प्रॉपर्टी बेचकर अच्छा खासा लाभ कमा पाएंगे। नौकरी करते हैं तो प्रमोशन के साथ साथ सैलरी में वृद्धि होगी। ये चंद्रग्रहण आपके लिए काफ़ी लकी रहने वाला है। दोस्तों बता दें कि अगली यानी जो तीसरी जो राशि आती है जो कि करोड़पति बनने वाली है, वो है यहाँ पर कन्या राशि। कन्या राशि के आपको करोड़पति बनने के सुनहरे मौके मिलेंगे। वित्तीय मामलों में काफ़ी सुधार देखने को मिलेगा। खासकर आप बहुत लकी रहने वाले हैं क्योंकि आप अपने प्रेम संबंधों में प्रगाढ़ता लाएंगे। साथ ही आपको सामाजिक स्तर पर काफ़ी लोकप्रियता बढ़ेगी। अनेक प्रकार के लाभ कमाएंगे। खासकर बैंकिंग के क्षेत्र में कोई लोन वगैरह मंजूर होगा जिससे आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत होने वाली है। और इतना ही नहीं दोस्तों, बता दें कि घर परिवार के सुख साधनों में वृद्धि करेंगे। पति पत्नी के बीच अच्छे संबंध स्थापित होंगे। अगली यानी जो चौथी जो राशि आती है जो कि करोड़पति बनने वाली है, वो है यहाँ पर दोस्तों तुला राशि। तुला राशि के जातकों, अब आपकी किस्मत दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की करेगी। बिजनेस व्यापार का विस्तार कर पाएंगे और इसमें आप अपने लिए कोई महत्वपूर्ण काम को पूरा करेंगे जो काफ़ी दिनों से अधूरा था। बता दें कि नए कार्यों की शुरुआत आपके लिए काफ़ी लाभप्रद रहेगी। आप इसमें कोई नए फाइनेंशियल प्लानिंग करेंगे, नए डिसीजन लेंगे, बिजनेस व्यापार का विस्तार करते नजर आएंगे, जिससे आपको ज़्यादा से ज़्यादा लाभ देखने को मिलेगा। घर परिवार में अच्छा माहौल होगा, बड़े भाई बहनों का सहयोग प्राप्त होगा, घर में कोई बेहतर कार्य होता नजर आएगा। अविवाहित जातकों के रिश्तों की चर्चाएं हो सकती हैं और धन खर्चों में कमी आएगी, लेकिन बैंक बैलेंस बढ़ेगा और आर्थिक मजबूती देखने को मिलेगी। अब जो अगली यानी जो पांचवी जो राशि आती है दोस्तों, बता दें वो है यहाँ पर दोस्तों मीन राशि। मीन राशि के जातकों, आप भी करोड़पति बनने वाले हैं क्योंकि इन छह राशियों में से आपकी भी राशि एक शामिल है। इस समय विद्यार्थियों के लिए बहुत अच्छा रहेगा। प्रतियोगी परीक्षा में लाभ होगा। कोई कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं तो आपको जबरदस्त लाभ देखने को मिलेगा। इसमें आपका पढ़ा हुआ लिखा हुआ याद रहेगा और पढ़ाई लिखाई पर काफ़ी आगे रह, आगे रहेंगे। प्रतिद्वंदियों को पीछे करते नजर आएंगे। शत्रु विरोधी गतिविधियां भी आपके कदमों पर होंगी। पड़ोसियों के साथ संबंध बेहतर होंगे। तो यहाँ पर देखा जाए तो विदेश से आपको कोई शुभ सूचना मिलेगी। विदेशी कंपनी से लाभ होगा। तो विदेश में अगर कोई बिजनेस व्यापार करते हैं तो उसमें दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की होगी। बड़े अधिकारियों का सपोर्ट मिलेगा और उच्च अधिकारियों का सपोर्ट मिलेगा। अब जो दोस्तों बता दें कि अगली और जो ये छठवीं राशि जो कि करोड़पति बनने वाली है वो है यहाँ पर दोस्तों बता दें यहाँ पर है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के जातकों, आपको अनेकों प्रकार के धन लाभ होंगे। धन कमाने के कई तरह के आइडिया आपके मन में आ सकते हैं। जबरदस्त चमत्कारिक लाभ देखने को मिलेंगे। करोड़पति बनने के, मालामाल बनने के कई सुनहरे मौके मिलेंगे क्योंकि धन से जुड़ा मामला हल होगा। कोई महत्वपूर्ण डील फाइनल होगी। लॉटरी सट्टे में भाग आजमाएंगे तो लाभ होगा। इस समय इनकम आय में जबरदस्त वृद्धि होगी। घर में तमाम बुजुर्गों का और बड़े भाई बहनों का और माता पिता का सहयोग प्राप्त होगा। धन की प्राप्ति होगी। संतान प्राप्ति के प्रबल योग बनेंगे। घर में खुशहाली का वातावरण दे, वातावरण देखने को मिलेगा। घर में कई तरह के चमत्कारिक लाभ देखने को मिलेंगे। अब चलिए दोस्तों बता दें कि आखिर वह कौन सी छह राशियां हैं जो कि कंगाल यानी कि जिनको भारी नुकसान होने वाला है, तो इनको विशेषकर सावधानी बरतने की जरूरत है।
जैसे दोस्तों बता दें कि वृषभ राशि वृषभ राशि के जातकों आपको सावधानी बरतनी है, लड़ाई झगड़े से दूरी बना के रखना है। आपकी राशि पे ही चंद्र ग्रहण पड़ रहा है, इसलिए लड़ाई झगड़े ना करें, उधार कर्जा किसी से किसी को ना दें, ना ही लेन देन करें और इस समय आप कहीं पर भी निवेश करने से बचें। यानी अगली जो राशि आती है यानी कि वो है दोस्तों यहाँ पर बता दें कर्क राशि। कर्क राशि वाले जातकों को विशेषकर सावधानी बरतनी है, आपको भी कहीं पर भी निवेश करने से बचना है। दोस्तों से मतभेद हो सकता है और घर परिवार में कोई पैतृक संपत्ति को लेकर कुछ मतभेद हो सकते हैं, इसलिए दूसरी राशि आपकी है जो आपको थोड़ा सा यहाँ पर सावधानी बरतनी है। अब जो दोस्तों बता दें कि अगली यानी जो तीसरी राशि जो कंगाल होने वाली है, यानी कि इनको धन से नुकसान होने वाला है, वो है यहाँ पर सिंह राशि। आपको भी थोड़ा सा यहाँ पर बच बचाव करके चलना होगा, लड़ाई झगड़े से आपको दूरी बना के रखना होगा, किसी के साथ विवाद नहीं करना है, आपको इसमें विशेषकर सावधानी बरतने की ज़रूरत है, ये सलाह दी जाती है। चंद्र ग्रहण के अशुभ प्रभाव से बचने के लिए आपको विशेषकर इस समय लाल वस्तु का दान करें, जैसे कि मसूर वगैरह का दान कर, जरूर करें। अब जो दोस्तों चौथी राशि है जिसको परेशानी या सावधान रहने की ज़रूरत है, वो है यहाँ पर धनु राशि। धनु राशि के जातकों अब आपकी किस्मत में भी थोड़ा सा बदलाव देखने को मिलेगा, थोड़ा सा आपको सावधानी बरतने की ज़रूरत है। और यहाँ पर एक और राशि जैसे कि कुंभ राशि, कुंभ राशि के जातकों आपको भी विशेषकर सावधानी बरतने की ज़रूरत है। विशेषकर आप लेन देन ना करें और आपके घर में पति पत्नी के बीच कहीं मतभेद ना हो जाए, या फिर हो सकता है आपके लव लाइफ में थोड़ा सा दूरी बन जाए, किसी तीसरे पक्ष की वजह से थोड़ी सी मतभेद हो सकते हैं, इसलिए इस चंद्र ग्रहण के अशुभ प्रभाव से बचने के लिए काले वस्त्र का दान करें। हो सके तो काले वस्त्र का दान करें और हो सके तो आप काले तिल और यहाँ पर ए, काली उड़द का दान करें। जी हाँ दोस्तों, बता दें कि मकर राशि के जातकों आपको भी विशेषकर सावधानी बरतने की ज़रूरत है, किसी से लड़ाई झगड़े से दूरी बना रखना है। इस चंद्र ग्रहण के दरमियान ये छह राशियां ऐसी हैं जिनको विशेषकर सावधानी बरतनी है, लेकिन जो छह राशियां हमने बताया है शुरू में वो जरूर धन से मालामाल होने वाली हैं। तो दोस्तों बता दें कि इसमें ग्रहों की युति जो कि सूर्य मंगल बुध की युति जो कि राजयोग बना रही है, तो विशेषकर छह राशि वाले जातकों के लिए बड़ा लाभदायक रहेगी। तो वहीं ये चंद्र ग्रहण छह राशियों के लिए थोड़ा सा नुकसानदायक साबित हो सकता है, इसलिए विशेषकर सावधानी बरतें। तो दोस्तों अगर विशेषकर बेहतर लाभ चाहते हैं तो चंद्र ग्रहण से संबंधित उपाय जरूर करें आप। और दोस्तों बता दें कि वीडियो को लास्ट में कमेंट में ज़रूर आप अपना सुझाव दें और साथ ही वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। जय शनिदेव।